satyanarayan bhagwan की कथा का दूसरा व तीसरा अध्याय। सूत जी बोले, हे ऋषियों, सर्वप्रथम इस व्रत को किसने किया, उस कथा को कहता हूँ। सुंदर काशीपुर नगर में एक अति निर्धन ब्राह्मण रहता था। वह भूख और प्यास से व्याकुल नित्य पृथ्वी पर घूमता फिरता था। ब्राह्मण को दुखी देख दयालु भगवान ने वृद्ध ब्राह्मण का रूप धारण कर उसके पास जा आदर से पूछा, हे विप्र, तुम पृथ्वी पर अत्यंत दुखी हो, नित्य क्यों घूमते हो? तुम्हारे दुख का क्या कारण है, यह सुनना चाहता हूँ। ब्राह्मण बोला, मैं अति दरिद्र हूँ, भिक्षा के लिए पृथ्वी पर घूमता हूँ। हे भगवान, यदि आप इसका कोई उपाय जानते हो तो कृपया कर कहो। वृद्ध ब्राह्मण बोला, हे ब्राह्मण, मनोवांछित फल देने वाले भगवान सत्यनारायण का व्रत एवं पूजन करो, जिसके करने से तुम्हारे कष्ट दूर हो जाएंगे और सुख प्राप्त होगा। ब्राह्मण को उस व्रत का विधान बता वृद्ध ब्राह्मण वेशधारी भगवान अंतर्ध्यान हो गए। जिस व्रत को वृद्ध ब्राह्मण ने बतलाया है, मैं उस व्रत को अवश्य करूंगा, ऐसा निश्चय कर सोचते सोचते ब्राह्मण को रात में नींद नहीं आई। दूसरे दिन सुबह सवेरे उठ वह ब्राह्मण सत्यनारायण के व्रत का संकल्प कर भिक्षा के लिए चला। उस दिन देव कृपा से ब्राह्मण को भिक्षा में अधिक धन प्राप्त हुआ। उस धन से व्रत की सामग्री ले बंधुओं सहित उसने सत्यनारायण का व्रत पूजन किया। वह ब्राह्मण उस व्रत के प्रभाव से सब दुखों से छूटकर अनेक प्रकार की संपत्तियों से युक्त हुआ। उस समय से वह ब्राह्मण हर मास इस व्रत को करने लगा। इस प्रकार सत्यनारायण का व्रत करने से वह ब्राह्मण सब पापों से छूट दुर्लभ मोक्ष को प्राप्त हुआ। जो प्राणी पृथ्वी पर सत्यनारायण के इस व्रत को करेगा वह सब दुखों से छूट जाएगा। इस प्रकार भगवान विष्णु ने नारद जी से इस व्रत का वर्णन किया। हे ऋषियों, उस व्रत को मैंने तुमसे कह सुनाया, अब और क्या कहूँ। ऋषि बोले, हे मुनीश्वर, उस ब्राह्मण से सुनकर इस व्रत को पृथ्वी पर किसने किया, हम वह सब सुनना चाहते हैं। सूत जी बोले, हे ऋषियों, एक समय वह ब्राह्मण धन और ऐश्वर्य के अनुसार बंधु बांधवों सहित व्रत करने को तत्पर हुआ। इसी समय एक लकड़ी बेचने वाला वहां आया और बाहर लकड़ी रख प्यास से व्याकुल वह ब्राह्मण के पास गया। वहां उसने ब्राह्मण को व्रत करते देखा और प्रणाम कर कहा, हे प्रभु, आप यह क्या कर रहे हैं? इसके करने से क्या फल प्राप्त होता है, यह सब मुझसे कहो। ब्राह्मण ने कहा, सब मनोरथों को पूरा करने वाला यह satyanarayan bhagwan का व्रत है। इस व्रत के प्रभाव से मेरे यहाँ धन धान्य की वृद्धि हुई है।
उस ब्राह्मण से इस व्रत की महिमा सुन वह लकड़हारा अत्यंत प्रसन्न हुआ। चरणामृत ले और प्रसाद खा अपने नगर को धाया और मन में संकल्प कर कहने लगा कि आज लकड़ी बेचकर जो धन मिलेगा उससे मैं सत्यनारायण का व्रत पूजन करूंगा। ऐसा विचार कर वह लकड़ी का बोझ अपने सिर पर रख धनी लोगों की बस्ती में गया। देव कृपा से उस दिन उसे लकड़ियों का दुगना मूल्य मिला। तब उसने प्रसन्न हो पक्के केले के फल, शक्कर, घी, दूध, गेहूं का आटा सब सवाया ले अपने घर आ और बंधु बांधवों को बुला विधि पूर्वक satyanarayn bhagwan का व्रत पूजन किया। व्रत के प्रभाव से वह लकड़हारा धन धान्य और पुत्रादि से युक्त हुआ और अंत में बैकुंठ को चला गया। तीसरा अध्याय। सूत जी बोले, हे ऋषियों, अब मैं आगे की कथा कहता हूँ। प्राचीन काल में उल्कामुख नामक का एक बुद्धिमान, जितेंद्रिय और सत्यवादी राजा था। वह प्रतिदिन देव स्थान पर जाता और ब्राह्मण तथा गरीबों को धन देकर उनके कष्ट दूर करता। उसकी पत्नी अति सुंदर और सती साध्वी थी। एक समय वे दोनों भद्रशीला नदी के तट पर सत्यनारायण का व्रत करते थे। इतने में एक साधु वैश्य वहां आया। उसके पास व्यापार के लिए बहुत सा धन था। नाव को किनारे पर ठहराकर राजा के पास गया और राजा को व्रत करते देख विनम्र हो राजा से पूछने लगा, हे राजन, भक्ति भाव से यह आप क्या कर रहे हो? मेरी सुनने की इच्छा है, आप कृपया कर मुझे बताइए। राजा बोला, हे साधो, मैं अपने निकट संबंधियों के साथ पुत्र की इच्छा से मनोवांछित फल देने वाले अति तेजस्वी satyanarayn bhagwan का व्रत पूजन कर रहा हूँ। राजा के ऐसे वचन सुन सादर आदर सहित वैश्य ने कहा, हे राजन, मेरे भी कोई संतान नहीं है। आप मुझे इस व्रत का विधान कहो, मैं आपके कथानुसार इस व्रत को करूँगा। राजा से इस व्रत का विधान सुन वैश्य व्यापार के लिए चला गया। जब वैश्य घर वापस आया तो उसने अपनी पत्नी लीलावती से भगवान सत्यदेव के संतान देने वाले इस व्रत का वर्णन कर कहा, जब मेरे संतान होगी तब मैं इस व्रत को करूँगा। भगवान सत्यदेव की कृपा से एक दिन लीलावती अपने पति के साथ सांसारिक धर्म में प्रवृत्त हो गर्भवती हो गई तथा दसवें मास उसने एक सुंदर कन्या को जन्म दिया। वह कन्या दिनों दिन शुक्ल पक्ष के चंद्रमा के समान बढ़ने लगी। वैश्य ने उस कन्या का नाम कलावती रखा। उस समय लीलावती ने मधुर वचनों से अपने पति से कहा, हे स्वामिन, आपने संतान होने के लिए जिस व्रत को करने का संकल्प किया था, अब उस व्रत को क्यों नहीं करते? वैश्य ने कहा, हे प्रिय, मैं उस व्रत को इसके विवाह के समय करूँगा। ऐसा कह वह अपनी पत्नी को आश्वासन दे व्यापार को परदेश चला गया। कलावती अपने पिता के घर युवावस्था को प्राप्त हुई। एक दिन वैश्य ने कन्या को नगर में सखियों के संग विवाह योग्य देख पत्नी से विचार किया तथा योग्य वर ढूँढने के लिए दूत को आज्ञा दी। साधु वैश्य की आज्ञा पा दूत कंचनपुर नगर नगर को गया तथा वहाँ से एक वणिक पुत्र को ले साधु वैश्य के पास आया। साधु वैश्य ने वणिक पुत्र को सुंदर, स्वस्थ व गुणवान देख अपने कुटुंबियों से विचार कर अपनी पुत्री का विवाह उसके साथ कर दिया। परंतु वह विवाह के समय भी उस व्रत को करना भूल गया। तब श्री भगवान ने क्रोधित हो श्राप दिया कि तुम्हें दारुण दुख प्राप्त होगा। कुछ दिन पश्चात व्यवसाय में कुशल साधु वैश्य अपने दामाद को साथ ले समुद्र पार रत्नपुर नगर में जा व्यापार करने लगा और वहाँ से वे दोनों राजा चंद्रकेतु के नगर में जा व्यापार करने लगे। एक दिन भगवान सत्यनारायण की माया से प्रेरित कोई चोर राजा का धन चुराकर शीघ्र भागा जा रहा था, किंतु पीछे से राजा के दूतों को पीछे आता देखकर वह चोर घबराकर उस धन को वहीं छोड़कर भाग गया जहाँ दोनों ससुर दामाद ठहरे हुए थे। वे दूत साधु वैश्य के पास जा राजा का धन दे रखा देख दोनों वैश्यों को बाँध ले गए और प्रसन्नता से दौड़ते हुए राजा के समीप जाकर बोले, हे राजन, यह दो चोर हम पकड़कर लाए हैं, देखकर आप आज्ञा दें। दूतों ने राजा की आज्ञा पाकर उनको कठिन कारागार में डाल दिया। भगवान सत्यदेव की माया से उनकी बात किसी ने नहीं सुनी। उसका सारा धन राजा ने छीन लिया। उस श्राप के कारण घर पर वैश्य की पत्नी बहुत दुखी हुई। घर में जो धन था उसे चोर चुराकर ले गए। मानसिक और शारीरिक कष्ट से पीड़ित तथा भूख प्यास से व्याकुल अन्न की चिंता में घर घर घूमने लगी। एक दिन कलावती एक ब्राह्मण के घर गई। वहाँ उसने सत्यनारायण का पूजन होता देखा और कथा सुन प्रसाद ग्रहण कर रात को घर आई। तब माता ने उससे पूछा, हे पुत्री, इतनी रात गए तक तू कहाँ रही और तेरे मन में क्या है? कलावती माता से बोली, हे माँ, मैंने एक ब्राह्मण के घर मनोवांछित फल देने वाला सत्यनारायण का व्रत देखा है। कन्या के ऐसे वचन सुन वैश्य पत्नी भगवान के पूजन की तैयारी करने लगी। लीलावती ने बंधु बांधवों सहित भगवान सत्यदेव के व्रत का संकल्प ले पूजन कर भगवान से प्रार्थना की, हे सत्यदेव भगवान, आप मेरे पति और दामाद के अपराध क्षमा करें।
और वे दोनों शीघ्र ही घर को आ जावें। इस व्रत से प्रसन्न हो सत्यदेव भगवान ने राजा चंद्रकेतु के से स्वप्न में कहा, हे राजन, दोनों बंदी वैश्यों को प्रातः होते ही छोड़ दो और उनका सारा धन जो तुमने लिया है वापस कर दो, नहीं तो सारा राज्य, पुत्र और धनादि सब नष्ट कर दूंगा। राजा से ऐसे वचन कह भगवान अंतर्ध्यान हो गए। प्रातःकाल होते ही राजा ने राज्यसभा में बैठे सभासदों को अपना स्वप्न सुनाया और दोनों वैश्यों को बंधन से मुक्त करने की आज्ञा दी। राजा के ऐसे वचन सुन राज्य कर्मचारियों ने दोनों वैश्यों को बंधन मुक्त कर राजा के सम्मुख प्रस्तुत किया। भयभीत दोनों वैश्यों ने राजा को प्रणाम किया। राजा ने आदरपूर्वक वैश्यों से कहा कि देवयोग से तुम्हें यह दुख प्राप्त हुआ है, अब कोई भय नहीं है। ऐसा कह राजा ने उनको वस्त्राभूषण दे सत्कार सहित पहले से दुगना धन देकर कहा कि तुम अपने घर जाओ। राजा को प्रणाम कर दोनों वैश्यों ने अपने घर की ओर प्रस्थान किया।
इसी प्रकार भगवान satyanarayan bhagwan की कथा का तीसरा अध्याय समाप्त होता है।